नमस्कार दोस्तों, करेक्ट पॉइंट एंड motivation में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, सर्वप्रथम आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। और इसके साथ ही साथ मैं दुआ करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ कि आप सभी खुशहाल रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। और आज गणतंत्र दिवस के इस पावन अवसर पर मैं उन सभी महापुरुषों को नमन करता हूँ जिनकी बदौलत हमें एक सुव्यवस्थित, एक अच्छा संविधान मिला, जिसके नियमों पे आज पूरा देश चल रहा है। वो अलग की बात है कि हमारे कुछ अधिकारी उन नियमों को ताक पर रख देते हैं, कुछ नेता हमारे उस नियमों को ताक पर रख देते हैं। खैर, नेताओं की तो बात ही क्या की जाए, वो तो समझ लीजिए कि बहुत ही उच्च विचारों वाले हैं सब आजकल, और देशभक्त तो वही हैं सही सही, बाकी हम लोग तो बस जनता हैं इस देश की और वही बन के रहेंगे। हाँ, लेकिन इस गणतंत्र दिवस के पावन अवसर पर मैं चाहूँगा कि हमारे देश में खुशहाली आए, कोई भी व्यक्ति भूखा ना रहे, सबको रोटियाँ नसीब हो, सबको छत नसीब हो और सभी खुशहाल रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें अपने देश में। अब देखिए, जैसे आज के समाज की सबसे बड़ी विडंबना है, हमारे यहाँ जाति, धर्म, लिंग, वर्ग, समुदाय, क्षेत्र, इन सभी को लेकर बहुत बड़े भेदभाव किए जाते हैं, बहुत ज़्यादा भेदभाव किए जाते हैं, जो कि होना नहीं चाहिए। अब आप सोचिए कि जब हम अपने ही देश में, अपने ही घर में, अपने ही परिवार में, अपने ही जिले में, अपने ही राज्य में, अपने ही प्रदेश में, अपने ही देश में एक दूसरे से भेदभाव करेंगे तो जाहिर सी बात है कि कोई विदेशी आक्रमण करके हमारे देश को हथिया सकता है। तो सबसे पहली बात तो हमें एक रहना चाहिए, एकजुट होना चाहिए। बाकी फूट डालने वाले, वो अंग्रेजों वाले स्कीम आज भी हमारे देश में चल रही है, फूट डालो राज करो। फूट डालने वाले पैदा होते रहेंगे और एकता बनाने वाले भी पैदा होते रहेंगे। अब आपको क्या बनना है, या जो भी मुझे सुन रहे हैं वो खुद समझ सकते हैं कि उनको क्या करना है।
पता है, ये जो नेता अपने आप को बहुत बहादुर बनते हैं, अभी कुछ ही वर्षों पहले की बात है, संसद भवन पे हमला हुआ था। और जब हमला हुआ था तो हमारे जो सिक्योरिटी गार्ड संसद भवन पे लगे हुए थे, जो सुरक्षाकर्मी लगे हुए थे, उन्होंने किस बहादुरी से हमारे उस देश के धरोहर कह सकते हैं अपने संसद भवन को, किस तरह से उन्होंने संसद भवन की सुरक्षा की, जो कि हमारे देश की आन बान शान की निशानी है। और ये नेता उस टाइम छिप गए थे, पता है कहाँ? सुनकर आपको हंसी आएगी। मेजों के नीचे छिप गए थे बेचारे। तब किसी कवि ने कहा, किसी लेखक ने कहा कि तुमको फर्क नहीं पड़ता है उनके मरने जीने में, तुमको फर्क नहीं पड़ता है उनके मरने जीने में, जो संगीने झेल रहे थे अपने नंगे सीने में। तुम तो छिपकर बैठ गए थे संसद के तहखाने में, और हमने पांच शेर खोए तब चंद सियार बचाने में। मतलब उन चंद नेताओं को बचाने के लिए हमारे पांच जवान शहीद हो गए। सुनिएगा, तुमको फर्क नहीं पड़ता है उनके मरने जीने में, जो संगीने झेल रहे थे अपने घायल सीने में। तुम तो छिपकर बैठ गए थे संसद के तहखाने में, हमने पांच शेर खोए थे चंद सियार बचाने में। और अगली पंक्ति आपको बहुत ही पसंद आएगी। अच्छा होता, फिर से सुनिए, तुमको फर्क नहीं पड़ता है उनके मरने जीने में, जो संगीने झेल रहे थे अपने नंगे सीने में। तुम तो छिप कर बैठ गए थे संसद के तहखाने में, हमने पांच शेर खोए थे चंद सियार बचाने में। अरे अच्छा होता, अच्छा होता कुछ आतंकी संसद के अंदर जाते और हमारे कुछ कायर नेता भी अंदर मर जाते। अरे इतने ही कायर हो तो फिर जिंदा क्यों हो भाई? मेजों के नीचे छिपने की क्या जरूरत थी? ऐसे तो बहुत चिल्लाओगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हम इतने लंबे चौड़े हैं, हमारी माप ये है, हमारी नाप ये है। और जब एक आतंकवादी हमला होता है तो आप सिकुड़ जाते हो। धिक्कार है ऐसे नेताओं पर, शर्म आनी चाहिए उनको। जिस देश का खाते हैं, जब उसी देश पर विपत्ति आती है तो मेजों के नीचे छुप जाते हैं। अरे शहीद हो जाना चाहिए था तुमको, याद करती दुनिया।
फिलहाल मैं बहुत ज़्यादा कुछ ना कहकर बस आप लोगों को इस गणतंत्र दिवस के पावन अवसर पर बधाई देना चाहता हूँ, शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। साथ ही साथ आपके सुरक्षित, स्वस्थ और खुशहाल रहने की कामना करता हूँ। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद।